ये है class seventh English new gems Ratna Sagar poem to a butterfly की क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज की वीडियो। इसमें हम पहले एक्सरसाइज के फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, जिसमें एक पैराग्राफ दिया हुआ है और उनकी लाइंस को हमें फिल करना है। यहाँ पे मैंने सभी के आंसर लिखे हुए हैं और उनको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ मैं कि फर्स्ट लाइन में देखो हमने लिखा था हाफ एन आवर, मतलब कि इस लाइन में कह रहे हैं कि जो पोइट है वो कह रहे हैं कि मैं butterfly तुम्हें बहुत आ, करीबन आधे घंटे से देख रहा हूँ, फुल हाफ एन आवर आधे घंटे से देख रहा हूँ तुम्हें, तुम येलो फ्लावर पर बैठी हुई हो। फिर उसे दोबारा से butterfly को देखकर वो कहते हैं कि तुम उस अनमूविंग फ्रोजन सीज से भी ज़्यादा शांति से बैठी हुई हो, मतलब जो ठंडा ठंड में जब समुद्र थम जाता है तो उससे भी ज़्यादा शांत हो। फिर पोइट उसको दोबारा से देखते हैं जब हवाएँ चलने लगती है और वो पोइट है वो सोचते हैं कि butterfly कितना आनंद या कितना खुश महसूस करती होगी जब ठंडी हवाएँ उसको छूती होगी और जो जो ट्रीज से निकलती होंगी और उसे बुलाती होंगी अपने साथ खेलने को या फिर अपने साथ ले जाने को। नेक्स्ट है इसमें ट्रू और फॉल्स एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है, the poet say that the orchard ground is in his and the butterflies. देखो यहाँ पे जो पोइट है वो कह रहे हैं कि ये बगीचा है वो उनका है और फिर उन बटरफ्लाइज का भी, तो ये सही है, उन्होंने कहा था ये बात दोनों। उन्होंने सेकंड क्वेश्चन पूछा हुआ है, he invite the butterfly to use the ground as its home. यहाँ पे कह रहे हैं कि पोइट ने उन्हें इन्वाइट किया कि वो उस ग्राउंड को अपने घर की तरह यूज़ करे, तो यहाँ पे ये फॉल्स हुआ है क्योंकि वो घर के लिए नहीं, उन्हें सेंचुरी के लिए उनको यूज़ किया था, ऐसा सेफ्टी प्लेस कि एक सेफ्टी प्लेस की तरह तुम यहाँ पर अपने आराम करने के लिए यहाँ पर आ सकती हो। नेक्स्ट है question, he promise the butterfly that he that it will not be mistreated, यानी उसके साथ कुछ भी गलत व्यवहार नहीं किया जाएगा, ये पोइट ने क्या प्रॉमिस की कहा था। Question number four, the poet ask the butterfly sit the flowers as they talk. यहाँ पे पोइट जो थे उन्होंने butterfly से कहा था कि वो फ्लावर पर बैठे और उनसे बात करे, तो यहाँ पे फ्लावर वर्ड से यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि ये आंसर गलत है, क्योंकि फ्लावर पर नहीं, उन्होंने कहा था पेड़ों की डालों पर कि वो ब्रांचेस पर बैठेंगे, ब्रांचेस पर बैठकर दोनों एक साथ बात करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन आंसर में, why is the poet entranced by the butterfly, यानी कि जो वो पोइट है वो butterfly से इतने मनमोहित क्यों हैं, क्यों वो इतने खुश हैं, उस क्या मतलब क्या उन्हें अच्छा लग रहा है उसमें। Because the butterfly is sitting gracefully, बड़ी शांति से बड़ी ही बैलेंस बनाकर वो येलो फ्लावर बैठी है जिसका मूवमेंट बिल्कुल भी नहीं है, और वो बिल्कुल ऐसे लग रही है जैसे ऐसे बैठी है जैसे कि एक समुद्र फ्रोजन सी हो। Question second, what is the poet unsure about as he watch the motionless butterfly, कि पोइट जो है वो किस बात पर श्योर नहीं है जब वो मोशनलेस butterfly को देखते हैं, तो इस बट बात से श्योर नहीं थे कि और वे कंफ्यूज थे, उन्हें नहीं पता था कि butterfly या कि सो रही है या फिर वो कुछ खा रही है, यानी फ्लावर का जो रस था उसको सक कर रही है, ये उसको नहीं पता था। वो करीबन आधे घंटे से उसे देख रहे थे। Question third, why is the poet invite the butterfly to do, कि पोइट जो है butterfly को क्या करने के लिए कह रहे हैं। तो पोइट जो थे उसे इनवाइट करते हैं butterfly को कि सनी राइड यानी धूप की वो धूप में वो बैठेंगे ट्रीज़ पर, ट्रीज़ की ब्रांचेस पर, और जो फ्लावर के जो गार्डन है उनमें वो आ सकती है और उसको रिक्वेस्ट करती हैं कि वो उस उनके जो बगीचा है उसमें आकर अपने जो विंग्स है जो थक चुकी है, मतलब वो जब थक जाए तो अपने विंग्स को आराम दे सकती है। क्वेश्चन फोर में पूछा हुआ है why does the poet miss about the his childhood days, कि वो पोइट जो है अपने चाइल्डहुड डेज की किन बातों को मिस करते हैं, याद करते हैं। तो child the poet cherish the memory, मतलब कौन सी बातों को याद करते हैं वो, वो अपने पास्ट की बातों को याद करती हैं जब वो बहुत छोटे बच्चे थे। वो उस धूप को, उस सूरज की जो रोशनी है उसको याद करते हैं, वो कितनी अच्छी थी, कितनी आनंदित थी वो धूप, और उन समर डेज को, गर्मियों के उस सुंदर दिनों को याद करते हैं, वो उन्हें स्वीट और इंजॉयबल लगते हैं वो दिन। नेक्स्ट है थिंक एंड आंसर में which line tell us that the poet is no longer as child, किन लाइनों से हमें ये पता चलता है कि अब बच्चे जो पोइट हैं वो बच्चे नहीं रहे हैं। तो ये लाइन थी यहाँ पर। एंड समर डेज, जो लास्ट की लाइन्स लाइनें थी, three lines, and summer days when we are young, sweet childish days, they were as long as twenty days are now. Next word study में यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ई है, study this table carefully, write three pairs of example of each in your notebook. देखो यहाँ पे होमोफोन्स दिए हुए हैं जिनका, जिनको जब हम बोलते हैं तो उनकी साउंड एक जैसी लगती है पर उनका जो मीनिंग है वो अलग होता है। तो यहाँ पे मैंने सभी के एग्जाम्पल उनके आंसर लिख दिए हैं, ठीक है। फेयर, फेयर मतलब एक जैसे वर्ड्स हैं और इनका मीनिंग अलग है, ठीक है। यहाँ पर ये सभी के एग्जाम्पल हो गए थर्ड। नेक्स्ट है question number F. Question number F में भी यहाँ पर विंड, रो, टीयर, लीड और लाइव, ठीक है। इनके सेंटेंसेस बनाने थे, यहाँ पर मैंने सभी के सेंटेंसेस भी बनाकर लिख दिए हैं और ये हो चुके हैं यहाँ तक कंप्लीट, ठीक है। फिर है next grammar study. Grammar study में you have read about adjectives, यानी आपने एडजेक्टिव्स के बारे में पढ़ा होगा। लुक एट this picture, यहाँ पे देखो पिक्चर आपकी बुक में दी होगी, उनमें आप देख सकते हो। मैंने यहाँ पे पिक्चर नहीं बना सकता क्योंकि मैं वर्ड्स में लिखता हूँ, डॉक्यूमेंट में इसमें टाइप करना पड़ता है, तो यहाँ पे पिक्चर नहीं लगा पाया मैं। तो आप पिक्चर बुक में देखना। यहाँ पर पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव फॉर्म्स की जो हैं वो हमें यहाँ पर अपने आ, मतलब कंपैरेटिव इन सभी तीनों के, के, के मुताबिक हमें यहाँ पे सेंटेंस बनाने थे। तो यहाँ पे मैंने सभी के सेंटेंस बना दिए हैं पिक्चर्स को देखकर। नेक्स्ट है rewrite the sentence as as, in sentences को दोबारा से लिखना है और एस एस का यूज़ करना है। जैसे कि फर्स्ट में देखोगे few very few girls are tall Ramona, ये लिखा था। तो यहाँ पे ये इसको जब रीराइट किया गया और सही किया गया तो यहाँ पर view very few girls are as tall as Ramona. Second question देखोगे तो last June was very hot and so is the is this June. तो इसका आंसर देखेंगे यहाँ पे एस एस हमने यहाँ पे लगाया है दो जगह। जब इस सेंटेंस को करेक्ट किया गया है this June is as hot as the last June. तो इसी तरीके से यहाँ पे question number third, question number four, जो कि मैंने गलती से इसको ब्लैक कलर में कर दिया था, ये आंसर ही है इसका क्वेश्चन फोर का। नेक्स्ट है इसमें राइटिंग पोर्शन। राइटिंग पोर्शन में यहाँ पर हमें एक एसे लिखना था, trees and forest are habitat of butterflies, यानी जो ट्रीज और फॉरेस्ट हैं उन पर जो बटरफ्लाइज हैं वो रहती हैं, उनका घर है एक तरीके से वो। However the indiscrimination felling the tree and destruction of forest has lead to drastic decline the population of butterfly. यानी आप जानते ही हैं इस लाइन का मतलब कि जैसे कैसे जंगलों की कटाई और डिफॉरेस्टेशन की वजह से जो है पेड़ों की कमी होने की वजह से जो बटरफ्लाई की जो पॉपुलेशन है वो भी कम हो रही है। तो इस पर हमें एक ऐसे ऐसे लिखना था, अपने व्यूज़ रखने थे, तो यहाँ पर इस ऐसे को भी लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको पूरे इस पैराग्राफ को, पूरे ऐसे को शो करता हूँ। ये लास्ट कुछ ही लाइंस का है, इस ये पैराग्राफ है, सॉरी ऐसे है, और ये यहाँ पर लास्ट कंप्लीट होती है, ठीक है। तो ये ऐसे भी यहाँ पर कंप्लीट हुआ। एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर मैंने सभी यहाँ पर दे दी हैं इस वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना, and thank you and have a nice day. और अगर आपको इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन भी देखना है तो उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी जितने भी चैप्टर्स हैं उनके क्वेश्चन आंसर और उनका एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो उस आप इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिए, या फिर इस चैनल के playlist English class eighth new gems Ratna Sagar का एक प्लेलिस्ट होगा, उसमें आप देखिए, आपको क्वेश्चन आंसर भी मिलेंगे और एक्सप्लेनेशन भी मिलेंगे सभी चैप्टर के। And thank you and have a nice day.